हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Novaclox- LB कैप्सूल के बारे में, जो कि इस कैप्सूल का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक के रूप में बहुत से पर्पज़ों में इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Novaclox- LB के बारे में, इसमें कॉम्बिनेशन क्या है, उन कॉम्बिनेशनों का क्या काम है, कौन कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Novaclox- LB कैप्सूल, जो कि आपके पास के मेडिकल स्टोर पर बहुत ही आसानी से अवेलेबल हो जाता है। सिप्ला कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है। दस कैप्सूल की पैकिंग होती है और इसका प्राइस अस्सी से नब्बे रुपए की प्राइस में आपको अवेलेबल हो जाती है और इसका प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है। अब बात करते हैं Novaclox- LB कैप्सूल में क्या क्या कॉम्बिनेशन है। तो इसमें आपको तीन तरह के इंपॉर्टेंट कॉम्बिनेशन अवेलेबल हो जाते हैं। पहला कॉम्बिनेशन है एमोक्सिसिलिन, जो कि हर एक कैप्सूल में ढाई सौ एम जी अवेलेबल हो जाता है। और जो दूसरा कॉम्बिनेशन है डाइक्लोक्सासिलिन, जो कि हर एक कैप्सूल में ढाई सौ एम जी अवेलेबल हो जाता है। इसके साथ ही साथ जो तीसरा कॉम्बिनेशन है लैक्टिक एसिड बेसिलस, जो कि हर एक कैप्सूल में 2.5 बिलियन स्पोर्स अवेलेबल हो जाते हैं। अब बात करते हैं इन तीनों ही कॉम्बिनेशनों का क्या काम है। तो पहला कॉम्बिनेशन डाइक्लोक्सासिलिन, जो कि यह एक तरीके का narrow spectrum beta lactam antibiotic है, जो कि पेनिसिलिन के क्लास से बिलोंग करने वाला यह मेडिसिन है। इसके साथ ही साथ जो अगला कॉम्बिनेशन है एमोक्सिसिलिन, जो कि यह भी एक तरीके का एंटीबायोटिक, एंटीबैक्टीरियल और एमिनो पेनिसिलिन के क्लास से बिलोंग करने वाला यह कॉम्बिनेशन है। यह दोनों ही कॉम्बिनेशन एक तरीके का एंटीबायोटिक है और इन दोनों ही का कंबाइन करके काफ़ी अच्छा इफेक्ट देने का काम करता है। इसे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल डायरिया के पर्पज़ में बहुत ज़्यादा किया जाता है। दस्त की समस्या होती है, डाइजेस्टिव सिस्टम अपसेट रहता है, तो उन सभी कंडीशनों में दिया जाता है। इसके अलावा भी इसे और भी बहुत से पर्पज़ों में दिया जाता है। दांत से जुड़ा हुआ किसी प्रकार कोई इन्फेक्शन होता है या कोई जख्म होता है तो उनको यह क्योर करने में दिया जाता है डेंटल प्रॉब्लम्स में। इसके अलावा नाक, कान, गले से जुड़ा हुआ किसी प्रकार का कोई इन्फेक्शन होता है तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल किया जाता है। थ्रोट इन्फेक्शन होता है या टॉन्सिल्स की समस्या होती है, गले में खराश होता है तो उन सभी पर्पज़ों में दिया जाता है। ब्रोंकाइटिस की समस्या होती है या लंग्स से जुड़ा हुआ किसी प्रकार का कोई इन्फेक्शन होता है तो उन सभी कंडीशनों में भी इसे इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है। तो इनके यह मल्टीपल पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो उसको यह सॉल्व करने में काफ़ी कारगर होता है। अगला कॉम्बिनेशन है लैक्टोबैसिलस, जो कि यह एक तरीके का प्रोबायोटिक होता है। इंटेस्टाइन में जो भी गुड बैक्टीरियाज होती हैं उनको यह रिस्टोर करने में, हेल्दी बनाने में मदद करता है, जिससे जो भी डाइजेस्टिव सिस्टम बिगड़ा होता है तो उनको यह सॉल्व करने में काफ़ी कारगर होता है। जैसे कि डायरिया की समस्या होती है, स्टमक इन्फेक्शन होता है या पेप्टिक अल्सर होता है, तो उन सभी कंडीशनों में इसे दिया जाता है। इसके अलावा इरिटेल इरिटेबल बाउल सिंड्रोम की समस्या होती है, पेट में मरोड़ होता है। बात करें इस दवा का क्या डोज होता है तो डोज डिपेंड करता है कि आपकी एज, हेल्थ की कंडीशन और आप इसे किस पर्पज में ले रहे हैं, उस हिसाब से इसका डोज का कंफर्मेशन होता है। नॉर्मली इस दवा का इस्तेमाल दिन में दो बार खाना खाने के बाद दिया जाता है। यह दवा अकेले दी जाने वाली दवा नहीं है, इसके साथ और भी दवाइयों को कंबाइन करके दिया जाता है, जिससे जो भी आपकी प्रॉब्लम है वह बहुत जल्दी क्योर हो सके। नुकसान की बात करें तो सूट न करने में त्वचा में लालीपन, बहुत ज़्यादा नींद आना, चक्कर आना, मुँह का सूखना, कब्ज की समस्या, चेहरे पर सूजन होना, इस तरह के नुकसान देखने को मिल सकता है।
किसे नहीं लेना है, pregnant lady, breast feeding mother, किसी भी प्रकार का आपको कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है तो उन सभी कंडीशन में आप इसे इस्तेमाल ना करें। तो यही था Novaclox- LB कैप्सूल के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.